नवरात्री के सप्तमी के दिन आरा सहर के रम्ना मैदान इस्थित होटल दरीगल में आंगन रिश्ट्रेंट का उधगाटन एमल सी राधा चरंसा वोंकी पत्नी सार्दा देवी ने क्या रम्ना मैदान इस्थित होटल दरीगल के नए रिश्ट्रेंट का निरुवेशन कर आरा के लोगों के लिए नए तरीके से खोला गया जिसमें लाइट्स और अंदर से काफी आकर्शक देकूरेशन की गई होटल दर इगल की नए रेश्ट्रेंट आंगन को लेकर आरा वक्सर के मिल सीधा अधा चरण साह ने कहा कि यह ऐसा रेश्ट्रेंट आरा सहर में पहली बार लॉंच गुआ है और उम्मीद है कि यह आरा के लोगों को पसंद आएगा यह रेश्ट्रेंट हाइटेक तरीके से बनाए गया है यहां लोगों को हर तरह की शुविधा मिलेगी इसका पूरा ध्यान रखा जाएगा जिस तरह से होटल दर इगल का नाम काफी पुराना है यह होटल काफी पुराना है उसके नाम को हमियाद देते हुए इस रेश्ट्रे बिजनेस का मतलब है कि रेट, बिवहार, क्वालिटी अपना बनाए रखेंगे तो लोग पसंद करेंगे, जादे से जादे लोग इसका लाभ उठाएंगे. बिजनेस के रहाएं पसंद करेंगे, जो पटना लोग जाते हैं, पटना नहीं जाना पड़ेगा, अब यहाँ जो पटना जाकर लोग अपना बनरजन करते थे आरही में मिलेगा बनरजन, इसलिए दुदो आज रेटूइन्ट का गातन हो रहा है, सब लोगा इच्छा है कि अच्छा से अच्छा लोगों को यहां सर्विस दे लोगों को सेवा करें वहीं आरा पटना बाइपास में मैस्टिफ ग्रांड रिगल रिशॉर्ट में मचान रेस्ट्रेंट का भी उद्धाटन इमल सी राधा चरन साव और उनकी पत्ति सार्दा देवी ने किया फिता काट कर दोनों रेस्ट्रेंट का कस्टमर के लिए लाए गए हैं साथ ही इस रिश्ट्रेंट की खासियत गया है कि यहां स्विमिंग पूल भ्यू के साथ इंडियन चाइनिज तंदूर सहित कई डिसिस का आप लुफ्त कस्टमर उखा सकेंगे वहीं रिश्ट्रेंट के बारे में बताये गया कि अलग घ्यू और अलग फील के साथ मचान रिश्ट्रेंट की सुरुवात की गई है और उमीद है कि आरा के लोगों को यह काफी पशन्द आएगा हाला की मैस्टिफ ग्रांड रिश्ट्रेंट में कस्टमर काफी आते थे जिसको देखते हुए मैस्टिफ ग्रांड रिश्ट्रेंट मचान रिश्ट्रेंट की सुरुवात की उद्गाटन समारों में आराबक्सर एमिलसी राधा चरुन सा, उनके पत्ति सार्दा देवी, हाकीम सा, शत्रुधन सा, कनहया सा, बाशुकी सा, सतिंदर्शा, बर्मिश्वर जी, आसुतोस पांडे, मिथुलेश कुमार, राकेश सिंग, राहुल सहित, कई लोग उपस्तित र हुआ है